हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा PHYLUM MOLLUSCA और इसके हम जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स और क्लासिफिकेशन को हम यहाँ पे आज डिस्कस करेंगे। Most molluscs have a soft skin-like organ on the inside and hard shell on the outside. Some molluscs live on land and others in the water. तो मोलस्कस ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनकी बॉडी सॉफ्ट होती है, तो इसकी जो इनर ऑर्गन्स होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं और ऊपर का हिस्सा जो होता है इसमें हार्ड शेल होता है प्रेजेंट। तो हम कहेंगे यहाँ पे इसका जो इनर ऑर्गन्स होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं और ऊपर जो बॉडी की कवरिंग होती है वो शेल की होती है। Some molluscs live on land and others in the water. कुछ मोलस्कस जो होते हैं वो लैंड के ऊपर रहते हैं और बाकी जो होते हैं वो पानी के अंदर रहते हैं। Examples of molluscs that live on land are snails and slugs. जो मोलस्कस लैंड के ऊपर रहते हैं उसमें स्नेल्स आते हैं और स्लग्स आते हैं, और बाकी जो पानी के अंदर रहते हैं उसमें आते हैं ऑयस्टर्स आते हैं, मसल्स आते हैं, क्लैम्प्स आते हैं, स्क्विड, ऑक्टोपस। तो ये सारे जो है ये एग्जांपल्स हैं मोलस्कस के, कुछ लैंड के ऊपर रहते हैं और बाकी जो है वो पानी के अंदर रहते हैं। चलिए आप देखते हैं हम जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स। सबसे पहला जो है बॉडी कैरेक्टर्स। इनकी बॉडी जो होती है वो सॉफ्ट होती है, क्योंकि मोलस्का का मतलब ये होता है कि ये वो एनिमल्स होते हैं जिनकी बॉडी होती है सॉफ्ट बॉडीड। दूसरा है इनकी बॉडी जो होती है वो अनसेगमेंटेड होती है। इसमें भी एक एक्सेप्शन केस है कि नियोप्लीना जो होता है वो सेगमेंटेड होता है। तीसरा जो है कैरेक्टर वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, इनके पास थ्री जर्म लेयर्स होते हैं। और ये भी याद रखना आपकी मोलस्का जो होते हैं वो इनके पास जो बॉडी प्लान होता है वो tube within tube body plan होता है। इनके पास जॉइंट अपेंडेजेस नहीं होते हैं, जैसे हमने देखा था आर्थ्रोपोडा के अंदर वहाँ पे जॉइंट अपेंडेजेस थे मगर यहाँ पर नहीं होते हैं। अब नेक्स्ट कैरेक्टर जो है वो है सिमेट्री। इनकी मोस्ट कॉमन सिमेट्री जो होती है वो बायलेटरल होती है, मगर कुछ एनिमल जो होते हैं वो बन जाते हैं asymmetrical due to torsion and detorsion like in gastropods and some cephalopods. Next character is shell. तो इनका जो मेंटल होता है वो मस्कुलर फोल्ड होता है, वो सक्रीट कर लेता है हार्ड ब्रिटल कैलकेरियस शेल, जिसकी वजह से इसकी जो सॉफ्ट बॉडी होती है उसे प्रोटेक्शन मिल जाती है आउटसाइड से। Division of body, head, mantle, visceral mass and foot. तो इसकी बॉडी के चार हिस्से होते हैं, head, mantle, visceral mass and foot. तो हेड जो होता है इसमें माउथ आता है, आइज़ आते हैं और टेंटिकल्स आते हैं। और फुट जो होता है ये वेंट्रल पोजीशन पे होता है, थिक एंड मस्कुलर, और ये मॉडिफाई होता है फॉर द क्रीपिंग और सीजिंग के लिए। इसे रेंगते हैं और अपने आप को बाइंड करते हैं विद द सबस्ट्रेटम के साथ।
उसके बाद है mantle. It is thick muscular fold of body wall. तो ये बहुत ही थिक होता है मस्कुलर फोल्ड और बॉडी वॉल जो सक्रीट कर लेता है शेल। उसके बाद है visceral mass, contains all important organ. तो इसके अंदर आते हैं सारे इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स आते हैं। तो ये हम कह सकते हैं कि विसरल मास जो होता है contains all important internal organs जो होते हैं बॉडी के अंदर ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, तो इसी रीजन के अंदर आते हैं। इस रीजन को बोलते हैं विसरल मास। अब हम देखते हैं कि जो विसरल मास है इसके अंदर जो इंटरनल ऑर्गन्स है उनके हम कैरेक्टर्स अब पढ़ते हैं। सबसे पहला जो है वह है digestive organs. Alimentary canal is well developed and coiled. इनका जो एलिमेंट्री कैनाल होता है वो होता है वेल डेवलप्ड, या ये भी कह सकते हैं कि डाइजेस्टिव सिस्टम इसका जो है वो कंप्लीट होता है। इसके अलावा एलिमेंट्री कैनाल के साथ साथ इसमें डाइजेस्टिव ग्लैंड्स होते हैं, उसमें आते हैं सलाइवरी ग्लैंड्स और हेपेटोपेनक्रियाज। इसमें अंदर ये भी पॉइंट आप नोट करोगे, इसके अंदर एक रेस्पिंग ऑर्गन होता है, उसको कहते हैं रेडुला, जिसकी वजह से रेस्पिंग कर लेता है। अब दूसरा है respiration. Respiration by gills enclosed in mantle cavity. तो इनके जो गैस एक्सचेंज होता है वो एक फीदर लाइक गिल्स से होता है, यानी कोई एक और नाम भी कहते हैं स्टीनिडिया। ये पाया जाता है मेंटल केविटी के अंदर। यहाँ कुछ और ऑर्गन्स भी होते हैं जो रेस्पिरेशन में हेल्प करते हैं, वह है पल्मोनरी सैक है, मेंटल है एंड इवन एपिडर्मस, ये भी फंक्शन करते हैं गैस एक्सचेंज के अंदर। नेक्स्ट जो है वह है circulatory system. It is of lacunar type with dorsal heart and few blood vessels.
तो इनका जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है वो ओपन टाइप होता है, तो लैक्यूनर का मतलब होता है ओपन टाइप। मगर कुछ सेफेलोपोडा जो होते हैं इनमें क्लोज टाइप भी होता है सर्कुलेटरी सिस्टम। इनका हार्ट जो होता है वो डोर्सल साइड के अंदर होता है। इसमें वन से लेके टू ऑरिकल्स होते हैं और वेंट्रिकल होता है। ये भी हम कह सकते हैं कि जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है इसमें टू से लेके three chamber dorsal heart present होता है और few arteries, sinus and veins होते हैं। इनका जो ब्लड होता है इसमें blue copper containing respiratory pigment होता है, इसको हम कहते हैं haemocyanin.
Excretory organs, one और टू पेयर ऑफ किडनीज। तो इनका जो रिमूविंग ऑफ वेस्ट जो हो जाता है बॉडी से वो हो जाता है with the help of sac like kidneys से। तो किडनीज का यहाँ पे रोल होता है। और कुछ और ऑर्गन्स भी होते हैं जिनकी वजह से रिमूव वेस्ट कर लेते हैं। मोलस्कस, कुछ molluscs like organ of Bojanus है, कीबर्स ऑर्गन है और नेफ्रीडिया होते हैं। और गिल्स भी कुछ काम कर लेते हैं यहाँ पे as a excretory organ.
Next देखते हैं हम nervous system comprise of paired cerebral, pleural, pedal and visceral ganglia.
तो इनका नर्वस सिस्टम जो होता है इसमें तीन से लेके चार पेयर्स होते हैं गैंग्लिया के, और जिसके अंदर आते हैं सेरिब्रल, पेडल, विसरल और प्लूरल। ये जो गैंग्लियाज होते हैं ये आपस में जुड़े हुए होते हैं बाय कनेक्टिव से और कमिश्योर से।
अब देखते हैं हम reproduction. Sex are usually separate but may be united. तो जनरली अगर देखेंगे तो इनके सेक्स जो होते हैं सेपरेट होते हैं और कुछ स्पीशीज़ उनमें सेक्स यूनाइटेड होते हैं। इनके जो गोनेड्स होते हैं वो यूजुअली अनपेयर्ड होते हैं। उनका फर्टिलाइजेशन वो इंटरनल भी हो सकता है या एक्सटर्नल भी हो सकता है। और ये भी याद रखो इनके डेवलपमेंट जो होता है वो डायरेक्ट हो सकता है या इनडायरेक्ट होता है। तो इनके पास लार्वास होते हैं वो बहुत सारे होते हैं, लाइक the वेलिगर लार्वा होता है, ट्रोकोफोर लार्वा होता है, ग्लोचिडम होता है। अब देखते हैं इसकी क्लासिफिकेशन। इसके सिक्स मेजर क्लास होते हैं। नंबर वन जो है मानोप्लेकोफोरा, क्लास सेकंड जो है एम्फीन्यूरा, क्लास थर्ड जो है स्केपोफोरा, क्लास फोर है गैस्ट्रोपोडा, क्लास फाइव है पेलिसाइपोडा या इसको एक और नाम कहते हैं बाइवेल्विया, और क्लास सिक्स जो है सेफेलोपोडा। तो पहला जो है क्लास वो है मोनोप्लेकोफोरा। मोनो मतलब होता है सिंगल, प्लेको का मतलब है प्लेट, फोरा मतलब होता है बियरिंग। तो इनके पास सिंगल प्लेट होता है। Foot is broad flat disc like with flat creeping sole. तो इनका फुट जो होता है broad flat disc like with flat creeping sole. तो इनका जो फ्लैट क्रीपिंग सोल होता है जिसकी वजह से ये रेंगते हैं। Shell is cup shaped formed of one piece only. इनका शेल जो होता है वो कप शेप्ड होता है, या ये भी कहते हैं हम एक्सटर्नल स्पून शेप्ड होते हैं, और ये होता है सिंगल। हेड बियर्स टेंटेकल्स, तो इनका हेड जो होता है उसमें टेंटेकल्स होते हैं प्रेजेंट। एग्जाम्पल है नियोप्लीना। तो नियोप्लीना के बारे में आप ये भी याद रखना है कि इसको हम कहते हैं it is a connecting link between Annelida and Mollusca. Annelida का इसके पास करेक्टर जो होता है वो होता है इंटरनल सेगमेंटेशन, ये दिखाते हैं, इसलिए इसको हम कहते हैं connecting link between Annelida and Mollusca. अब दूसरा क्लास जो है वो है एम्फीन्यूरा। तो एम्फी का मतलब होता है बहुत, neuron nerve. These are the most primitive molluscs with dorsoventrally flattened body. तो ये बहुत ही पुराने मोलस्कस होते हैं, उनकी बॉडी जो होती है वो डॉर्सोवेंट्रली फ्लैटनेड होती है। Foot is flat, broad and sole like. तो इनका फुट जो होता है वो flat, broad and sole like. Shell is formed of many plates. तो शेल में बहुत सारे प्लेट्स होते हैं। नर्वस सिस्टम is primitive. तो नर्वस सिस्टम जो है वो प्रिमिटिव टाइप होता है। हेड is reduced, तो हेड यहाँ पर रिड्यूस है। Eyes and tentacles are absent, तो इसमें आइज और टेंटेकल्स नहीं होते हैं। इसका एग्जाम्पल जो है वह है काइटॉन। थर्ड क्लास जो है वह है स्केपोपोडा। तो स्कैपी मतलब होता है बोट, पोडास मतलब होता है फुट। इनकी बॉडी जो होती है वो एलोंगेटेड और सिलेंड्रिकल होती है। फुट जो होता है वो कॉनिकल, और जिसकी वजह से क्रीपिंग करते हैं और बोरोइंग या डिगिंग करते हैं।
इनका शल जो होता है यूनिवेल्विड होता है, ट्यूबुलर, और ये दिखता है like the tusks of an elephant. इसकी आंखें नहीं होती हैं, मगर इनके टेंटेकल्स होते हैं कुछ स्पीशीज़ के अंदर। अगर हम देखेंगे जो टेंटेकल्स के बदले यहाँ पे एक और ऑर्गन होता है कैप्टाक्यूला, वो फिलामेंटस जैसे होते हैं और उनके पास सकर्स होते हैं एट the ends के ऊपर। तो इसके अंदर एक एग्जांपल है यहाँ पे डेंटेलियम, इसको बोलते हैं टस्क शेल, क्योंकि ये दिखता है like tusk of an elephant. Fourth class जो है वह है Gastropoda, gaster stomach podos foot. Body is asymmetrical with distinct head bearing a pair of eyes and tentacles. इनकी बॉडी जो होती है वो एसिमेट्रिकल होती है और इनके पास डिस्टिंक्ट हेड होता है जिसमें पेयर ऑफ आइज होते हैं और टेंटेकल्स होते हैं। इनका फुट ब्रॉड होता है, मस्कुलर और फ्लैटनड। तो इनका विसरल मास जो होता है वो कॉइल्ड होता है, इसलिए क्योंकि यहाँ पे टॉर्शन होता है, ट्विस्टिंग हो जाता है। इनका शल जो होता है यूनिवेल्विड और इनका अनस जो होता है वो क्लोज होता है माउथ से। इनका लार्वा जो होता है वो दिखाता है बायलेटरल सिमेट्रिकल। जब वो बड़ा हो जाता है तो इसके अंदर जो विसरल मास होता है उसमें ट्विस्टिंग आ जाती है, जिसकी वजह से अडल्ट जो अडल्ट जो होता है वो बन जाता है एसिमेट्रिकल। एग्जाम्पल्स है हेलिक्स। हेलिक्स को बोलते हैं गार्डन स्नेल या लैंड स्नेल। दूसरा एग्जाम्पल है लाइमैक्स, इसको स्लग बोलते हैं। और तीसरा एग्जाम्पल जो यहाँ पे है एप्लाइसिया, इसको बोलते हैं सी हेयर।
तो फिफ्थ क्लास जो है वो है पैलीसाइपोडा और बाइवेल्विया। तो इसका मतलब होता है ग्रीक में पेलिकिस hatchet, podos foot. They are burrowing molluscs, bodies laterally compressed, eyes and tentacles absent.
तो ये बोरोइंग मोलस्कस होते हैं या ये भी कह सकते हैं ये फिल्टर फीडर्स होते हैं, बारो करते हैं सॉइल के अंदर। और इनकी बॉडी जो होती है वो लेटरली कंप्रेस्ड होते हैं, इनके पास आइज और टेंटेकल्स एब्सेंट होते हैं। इनका शल जो होता है इसमें टू वेल्व्स होते हैं, इसलिए बोलते हैं बाईवेल्विया। इसमें एग्जाम्पल जो आते हैं क्लैंप्स आते हैं, ऑयस्टर्स आते हैं, मसल्स आते हैं। तो आप ये पॉइंट भी नोट कर लेना यहाँ पे हैचेट का यही मतलब होता है कि इनका फुट जो होता है वेज और हैचेट शेप्ड होता है, जिसकी वजह से डिगिंग कर लेता है। अब क्लास सिक्स है सिफेलोपोडा। तो इसका वर्ड जो निकला है ग्रीक वर्ड किफेल, इसका हेड मतलब होता है और पोडास का मतलब है foot. Body is bilaterally symmetrical, head is large with mouth and a pair of eyes. Visceral mass is well developed. Foot is modified into tentacles attached to the head. तो बॉडी इनकी जो होती है वो होती है बायलेटरली सिमेट्रिकल। इनका हेड जो होता है वो लार्ज होता है with mouth and a pair of eyes. तो आइज प्रेजेंट होते हैं यहाँ पे आइज हेड के अंदर। तो मिसल मास जो होता है इनका वो वेल डेवलप्ड होता है। इनका फुट जो होता है वो मॉडिफाइड होता है into tentacles attach to the head. तो हेड के साथ अटैच रहता है तो उसमें टेंटेकल्स भी होते हैं प्रेजेंट।
जैसे आप यहाँ पर डायग्राम में देख सकते हो ऑक्टोपस, इसका हेड है, उसके बाद फुट, तो फुट के ऊपर आप देख सकते हो यहाँ पर टेंटेकल्स होते हैं प्रेजेंट। तो एग्जाम्पल्स आप देख सकते हो यहाँ पे लॉलीगो है, स्क्विड, ऑक्टोपस, इसको डेविल फिश कहते हैं, सिपिया भी आता है, वो भी आप नोट कर लेना यहाँ पे।
अब कुछ इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स देखते हैं हम। नियोप्लीना है, चीटॉन है, इसको हम सी माउस कहते हैं, डेंटेलियम है, इसको बोलते हैं टसक शेल, पाइला है, एप्पल स्नेल बोलते हैं इसको, यूनियो है, fresh water mussel, octopus, devil fish, sepia, cuttle fish, Loligo, squid. तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स है।
आप कुछ एग्जांपल्स एक्सप्लेन करते हैं। नंबर वन जो है नियोप्लीना, इसको बोलते हैं लिविंग फॉसिल। नियोप्लीना जो होता है इसकी बॉडी ओवल शेप्ड होती है और ये होती है थ्री सेंटीमीटर लॉन्ग और ऊपर इसके ऊपर होता है cup cup like external shell present है। तो एनिमल जो दिखाता है सेगमेंटेशन दिखाता है, ये इसका यूनिक कैरेक्टर होता है। तो नियोप्लीना को कहते हैं it is a connecting link between Annelida and Mollusca. इसके पास एनालिडा कैरेक्टर जो होते हैं मेटामेरिक सेगमेंटेशन होता है, नेफ्रीडिया होता है, ट्रोकोफोर लार्वा होता है और मोलस्कल के कैरेक्टर जो है वह है इसके पास shell, mantle, foot, tentacles, visceral mass. दूसरा एग्जाम्पल जो है वह है चाइटॉन, इसको बोलते हैं सी माउस। तो इसकी बॉडी जो आप देख सकते हो डायग्राम के अंदर, तो इसकी बॉडी जो होती है डॉर्सोवेंट्रली फ्लैटन होती है और इसका जो शल होता है इसमें छोटे छोटे एट ट्रांसवर्स प्लेट्स होते हैं ऑन the dorsal side के ऊपर और ये एडिबल मोलस्क होता है और इसको पॉपुलरली बोलते हैं सी बीफ। अब तीसरा एग्जाम्पल देखते हैं हम डेंटेलियम, इसको कॉमनली बोलते हैं टसक शल। तो इसकी बॉडी जो होती है वो कवर्ड होती है बाय कर्व्ड ट्यूबुलर शल जो ओपन होता है एट the बहुत एंड्स। इसका जो फुट होता है वो पॉइंटेड होता है जिसकी वजह से ये बारोइंग करते हैं। तो हेड इसका आप देख सकते हो यहाँ पे फिलामेंटस स्ट्रक्चर्स होते हैं, इनको बोलते हैं कैप्टिकुला। इनका स्ट्रक्चर जो होता है वो रिजेंबल करता है टस्क ऑफ the elephant, इसलिए इसको बोलते हैं टस्क शेल। अब नेक्स्ट एग्जांपल जो है वो पायला है, इसको बोलते हैं एप्पल स्नेल। तो ये पाया जाता है पॉन्ड्स के अंदर, लेक्स में आप इसको देख सकते हो, स्ट्रीम्स में, पैडी फील्ड्स में और मॉइस्ट सॉइल जहाँ पे भी है वहाँ पे आप इसको देख सकते हो आप। तो इनकी बॉडी के ऊपर एक कॉइलड शेल होता है जिसका कलर हो सकता है येलो से लेके ब्राउनिश कलर तक हो सकता है। नेक्स्ट एग्जांपल जो है यूनियो है, इसको बोलते हैं कॉमनली फ्रेश वाटर मसल और ये पाया जाता है पॉन्ड्स के अंदर, लेक्स में और स्ट्रीम्स में भी। तो ये कॉमन बाइवेल है। तो इसमें एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर आप याद रखोगे, इसके ऊपर एक शल के ऊपर एक ग्रोथ मार्क होता है, इसको बोलते हैं अम्बो या रेज्ड एरिया बोलते हैं और ये होते हैं फिल्टर फीडर्स होते हैं।
अब नेक्स्ट एग्जांपल जो है वो ऑक्टोपस है, इसको कॉमनली कहते हैं डेविल फिश। ये बॉटम ड्वेलर्स होते हैं, कार्निवोर्स, और इनकी बॉडी जो होती है इसमें तीन रीजन्स होते हैं, हेड, नेक और ट्रंक। इनके पास इंटरनल शेल नहीं होता है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। इसका जो हेड होता है इसमें माउथ प्रेजेंट होता है, पेयर ऑफ आइज होते हैं और इसके अंदर एट ऑरल आर्म्स होते हैं which are fused at the base, जो फ्यूज्ड होता है बेस के ऊपर, और उसमें होते हैं सक्कर जिसकी वजह से ये शिकार को पकड़ लेते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल जो है वह है सीपिया, सो कॉमनली कहते हैं कटल फिश। इनकी बॉडी जो होती है वो एलोंगेटेड ब्राउनिश होती है और इसकी बॉडी के तीन रीजन्स होते हैं, हेड होता है, नेक और ट्रंक होता है प्रेजेंट। और ये भी याद रखोगे इसका इंटरनल शेल वो प्रेजेंट होता है। इनका हेड जो होता है उसमें माउथ होता है प्रेजेंट, पेयर ऑफ आइज होते हैं और फाइव पेयर जो होते हैं वो आर्म्स होते हैं और आर्म्स के ऊपर सकर्स होते हैं प्रेजेंट। जब कभी ये डर जाता है तो ये सीपिया जो होता है ये रिलीज़ करता है इंक। इस इंक की वजह से जो प्रीडेटर होता है वो कंफ्यूज हो जाता है और कटल फिश भाग जाता है वहाँ से, अपने आप को बचा लेता है। लॉलीगो लास्ट एग्जांपल देखते हैं आप, इसको कॉमनली बोलते हैं स्क्विड या सी एरो बोलते हैं इसको। ये एक्टिव स्विमर्स होते हैं। इनकी बॉडी के तीन रीजन्स होते हैं, हेड, नेक और ट्रंक। और ट्रंक रीजन जो होता है इसमें टू लेटरल प्रोमिनेंट फिन्स होते हैं जिसकी वजह से स्विम कर लेता है। और हेड में जो होता है प्रेजेंट माउथ होता है, टू लार्ज आइज होते हैं और टेन आर्म्स होते हैं। और सारे आर्म्स जो होते हैं वो बियर करते हैं सकर्स। और इस टेन आर्म्स में जो दो आर्म्स जो होते हैं वो होते हैं एलोंगेटेड, लंबे होते हैं और उनके जो सकर्स होते हैं वो टिप के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। और इनमें भी होता है प्रेजेंट इंटरनल शेल। लोलिगो जो होता है वो रिजेंबल करता है सीपिया के साथ। अगर डिफरेंस देखेंगे तो डिफरेंस जो होते हैं वो एक्सटर्नल डिफरेंस होती है और फिन्स में वहाँ पे डिफरेंस होती है, बाकी इनका करेक्टर जो होता है वो सिमिलर होता है।